नमस्त डोस्तो आज हम सेखने वाले हैं सलवार की कटिंग तो चलिए समझन कमातियें शुरू करते हम है दोस्तों है हमारा सलवार का कपड़ा है और इसकी लंबाई 35 है तो यहां से हम इसनाफे थो यहां से 55 इंच कहां पार रही देखेंगे तो यहां से 25 इंच अन्यारा charge देखिए 35 हमारा यहां प्याया तो इसमें 3 इंच में एकस्ट्रानेघे करके क्यों कि क्यों कि गरिभी ने लिए 2 इंच पत्रती यारो प्रती न स्वाइक क्यों चुप धीक तो यहां पर 8 38 पर निसान लगाएंगे तो साथ इंच से छोड़ेंगे और यहां हमारा 38 का पा रहा है हम वह देखेंगे तो एक यहां पर यहां पर निसान लगाएंगे एप अब यहाँ पर हम कि यहाँ से हम कि सिट का दृस्त भाग लेंगे मीडोुआ तweet का đ проблема है तो इस कई फोटीफिपैं तो फोटीफॉर का हमारा साड़ें 14 इंच आहरा है रखेज़ फोटीफ्आप का तीसरा भाग साड़ें चोड़ेंच आम तो 14 इंच पर हम यहां पर निसान लगाएंगे यहां पर 14 इंच हमारा यहां पर आ रहा है लेकिन आपको जितना चाहिए हम उतना बढ़ा सकते हैं जितना आपके पास कपड़ा है तो आपको पूरा ले लेना है यह चीज क्योंकि इसमें प्रेट यतना ही देंगे उतना हमारा हम क्या करेंगे यहां से 9 इंच लेंगे यह दिखे यहां से 9 इंच पर निसान लगाएंगे हर यहाँ सहां हम को सेइब देना है कि यहां से आईसा राउन में सेफ दे देंगे यह देखिए यह हमारा सेफ हो गया अब इसको हम देखेंगे अब चलेंगे बॉटम पट्टी के तरफ एदिक यह हमारा यहां पर बॉटम पट्टी है तो दोस्तों यह कपड़ा जो है आमने चार फोल्ड कर रखा है देख लिज रहता है ना वह लेंगे तो य réflexe आपको कितना रॉड़ा से आपको लेना है जैसे आपका तो pelon 14 तो 14 चाहिए तो हम को साथ चाहिए टूहरा से शायरे यहां पर शाहिए तो यह से हम 7 तो तो साथ इंच पर हम निसान लगा लिये। इसमाबसेक्न सीधा हमारी फ़रे गहीं हमारे तो इहां से हम 9 इंच पे लिएक्षण लगाएंगे इने देख़ेए यहां पर अब इसको हम सीधा करेंगे हैं देखिए यह हमारा सीधा हो गया यह दो इंच का हमारा बॉटम पट्टी हमने जो इक्ष्टा लिए थे थे तीन इच तो यहां पर दो इंच पर हम एक निसम और लगा देंगे किए धे किए हमारा पट्ट तो हम यहां Chief लेंगे इसमिए जो फोल्ड करना है इस त्रफ से यह अब हम क्या कर fragments है EC2 यहां यहां से हमने परटी मिला मिलाना है ऐसा देना है तो हम यहां से इसको मिला देना है समस् programmром कर देफ और इसको हम यहां पर देंगे आ कि यहां पर मिल ले संस्ट अब इसका हम कटिंग कर लेंगे यहां पर हमने दो इंच बॉटम पट्टी छोड़े और इसको हमने क्रॉस में यहां पर मिला दिए और यहां से हम इसको जो प्लेट देते हैं यह चीज है इसके ओपर हमारा भी बेल्ट लगेगा 9 इंच का ब्लेट निकालेंगे तो इसको हम सबसे पहले हम इसका कटिंग करेंगे तो चलिए हम इसका कटिंग कर लेते हैं तो यह देखिए हम बॉटम के पट्टी के तरफ से हम कटिंग कर रहे हैं अब इसको हम यहां पर जो 9 इंच का से दिये थे वहां पर हम इसको ले जाएंगे अब इसको हम यहां से इसा सेव दे लेंगे हो गया है यह हमारा नौ इंच है अभी हमारा बेल्ट में निकलेगा नौ इंच उसमें फोल्ड होगा तो यह आप हमारा जो है क्रॉच बोलते हैं आपको बाद में बताएंगे अब हमने सलवार की कटिंग कर ली है अब हम बेल्ट कर लिया समझे बेल्ट का मेंजयमियन् हमारा कैसे है अबरा क्याहि टो इसमें हमको आदा भाग लिया जाता है सेट का तो हमारा सीट है MOR 24 इंच-025 एंच आएगा तो हम यहां से एक निसार लगा देंगे कि यह हमने 22 इंच पर निसान लगा दीए मिला मिला लेना है कि नारी बनाते हैं उसके लिए व्लिए ठीन इंच-08 बढ़ा करेंगे कि तो में यहाँ पचीज इंच पर निसल को सीधा किर लेंगे मिंद ईसको सिल न कुछ और पर न कभीक कपा और ज्यादा रहता है तो हम अब यहां करेंगे एक उपर से यह नेचिक तरफ से यह हम इसको इसको कर देंगे अब इसको नौ इंच का बेड़ चाहिए तो हम नौ इंच का लेंगे तो यह देखिए यहां से हम 9 इंच पे निसान लगाएंगे क्योंकि हम उसमें 7 इंच छोड़े थे ना जो हमने 38 इंच का लिए थे तो इसमें 7 इंच छोड़ के लिए थे तो इसमें हम 2 इंच और बढ़ा देंगे दो इंच क्यों बढ़ाएंगे यह जो हम इसको फोल्ड करके नाड़ी बनाते हैं उसके लिए हम दो इंच इस में बढ़ाएंगे नौ इंच लेंगे हम तो यहां से हम नौ इंच पर निसान लगाएंगे तो यहां से हमारा नौ इंच यहां पर आ रहा है यह देखिए तो यहा कि इस तरफ ऐसे रखके हम इसको सीधा करेंगे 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 कर दूसरा दूसरा भाग लिए हमारा यहां पर 22 इंचा हमने तीन इंच और इसमें आड किये हैं अब इसका हम एक कटिंग कर लेंगे इसमें हमने सलवार में जो साथ इंच छोड़े थे उसमें हमने इस दो इंच और बढ़ा दिये दो इंच बढ़ाए हैं इसको ऐसा फोल्ड जो हम नाड़ी डालते हैं तो हमने आपको एक बाग फिल से रिपीट करके बता दिये अब इसका हम कटिंग करेंगे तो दोस्तों हम हो भी कटिंग कर लेंगे यह देखिए जो हमने लागा यहां से मिज़क आप ड़र कुट कर दोस्तों इसे वीडिक में हम आ पको कटिंग बताए हैं और us वीडियो में हम आपकों अपना हैं स्टिछिंग बताएँगे हमhi स्टिशिंग कैसे करा गी कि वह आपको कर दो दोस्तों कर आप कहीं समझ में आ रहा है तो आप कमें करकी पूछ सकते हैं और नहीं तो आप कॉल भी कर सकते हैं हम आपको बताएंगे तो यह देखिए हमारे नौ इंच का पट्टी कर चुकी है आज हमने सीखा सलवार की कटिंग तो यह देखिए अब इसको यह हमारा ह सलवार की कटिंग है अब देखिए आप देखे हैं आभी समय सीधा कटिंग के दोसली कर लेंगे यहां से इस तरफ से स्क्राटिंग करणे देखिए करेंगे कैसे करेंगे अभी तो हम आपको नेश वीडियों दिखाएंगे फिर भी मैं आपको एक बार बता दे रही हूं ए देखिए यह जो हमने प्रस्ष नोउंच का क्रॉस दिये ठीच तो यहां से एक के दीच रप कपड़ा रहें और इस्टरप का अ ठीक है अब इसको हम सोगने मोड़ दिखाएंगे आंपको एह देखिए को ज्रीन कि यहां से इसको हम इसको ऐसा पकड़ेंगे पकड़ेंगे यहां तक हम इसको स्टीचिंग करेंगे यह दिखिए ऐसा स्टीचिंग करेंगे और इस तरफ से हमारा यह दूसरा भाग भी इसी तरह होगा यह देखिए इस तरह से स्टीचिंग करेंगे तो हम आपको नेश्ट व वीडियो में आप प्रेक्टिस कीजिए दोस्तों वीडियो देखें लिए धन्यवाद समझे सीखें सफल्वने